इस वीडियो में आप sum function को इम्प्लीमेंट करना सीखेंगे। sum function के थ्रू आप values को add कर सकते हैं। यहाँ ऑलरेडी मैंने थ्री एग्जांपल्स को नोट डाउन किया हुआ है। ईच एग्जांपल के थ्रू आप sum function को इम्प्लीमेंट करना सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट एग्जांपल से। फर्स्ट एग्जांपल में आप देख सकते हैं कि एम्प्लॉय नेम गिवन है, बेसिक सैलरी गिवन है, अलाउंसेस गिवन है जिसमें medical allowance and conveyance allowance आ रहा है एंड हाउस रेंट गिवन है। नेट सैलरी हमने फाइंड करनी है तो नेट सैलरी हम कैसे फाइंड करेंगे? अगर हम बेसिक सैलरी को add कर लें अलाउंसेस के साथ तो हमारे पास नेट सैलरी आ जाएगी। तो हमने sum करना है बेसिक सैलरी को, मेडिकल अलाउंस को, कन्वेंस अलाउंस को एंड हाउस रेंट को। तो हमने इसकी आउटपुट कहाँ पे डिस्प्ले करवानी है? नेट सैलरी में। तो इसलिए हमने फर्स्ट एम्प्लॉय की नेट सैलरी के cell के ऊपर क्लिक करना है एंड then हमने इक्वल साइन पुट करना है, क्योंकि आपको पता ही है कि जब कभी हम function कोई add करते हैं excel में तो function जो होता है वो स्टार्ट होता है इक्वल साइन से। इक्वल साइन के बाद आपने यहाँ पे sum लिखना है एंड देन आपने पैरेंथेसिस add करनी है। इन पैरेंथेसिस के इन बिटवीन अब आपने यहाँ पे range देनी है। range कैसे होगी कि हमने बेसिक सैलरी को भी add करना है, मेडिकल अलाउंस को, कन्वेंस अलाउंस को एंड हाउस रेंट को। तो हमने क्या करना है, बेसिक सैलरी से लेके हाउस रेंट तक इन ऑल cell को हमने सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि sum में पैरेंथेसिस के इन बिटवीन आया है C four colon F four. Colon display कर रहा है कि ये range है। सी फोर क्या है कि बेसिक सैलरी का एड्रेस है और हाउस रेंट का है एफ फोर, मतलब कि बेसिक सैलरी से लेके हाउस रेंट तक जितने भी कॉलम्स हैं इन सबको इसने sum कर देना है। देन आपने हिट करना है इंटर और जो वैल्यू है वो sum अप होके आ जाएगी। अब इस टाइम आपको formula अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, आपने सिंपली इस cell के ऊपर क्लिक करना है और इसके कॉर्नर पर जाके जब प्लस साइन आ जाए तो आपने इसको डाउनवर्ड ड्रैग करना है, तो ऑटोमेटिकली ऑल एम्प्लॉयज़ की नेट सैलरी जो है वो फाइंड आउट हो जाएगी। बिलो पे यहाँ पे लिखा हुआ टोटल। अब टोटल में यहाँ पे क्या है कि हमें जो नेट सैलरी है, जितने भी हमारे पास एम्प्लॉयज़ हैं उन ऑल एम्प्लॉयज़ की जो टोटल सैलरी है हमने यहाँ पे वो फाइंड करनी है। तो वो कैसे करेंगे? अगेन चूँकि हमने टोटल के सामने जो cell है इसके ऊपर डिस्प्ले करवानी है सैलरी, हमने यहाँ पे करना है इक्वल, देन अगेन हमने sum add करना है एंड देन पैरेंथेसिस हमने add करनी है। अब इन पैरेंथेसिस के बिटवीन हमने क्या करना है कि हमने नेट सैलरी फाइंड करनी है इस होल की, तो हमने अब इस range को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है G four colon G six कि इन थ्री सेल्स का उसने sum अप करना है। देन अगेन आपने हिट करना है इंटर, तो यहाँ पे टोटल भी आ जाएगा। यहाँ पे हमने range को सिलेक्ट कर लिया था क्योंकि हमारे जो सेल्स थे वो साइड बाय साइड आ रहे थे, तो इसलिए हमने इन ऑल सेल्स को सिलेक्ट कर लिया था। अब यहाँ पे अगर आप देखें बिलो एग्जांपल में तो बेसिक सैलरी है, मेडिकल अलाउंस है एंड यहाँ पे परफॉर्मेंस गिवन है। परफॉर्मेंस के बाद हमारे पास कन्वेंस आ रहा है, हाउस रेंट आ रहा है और हमने नेट सैलरी फाइंड करना है। तो परफॉर्मेंस को ऑफकोर्स हमने नेट सैलरी में नहीं डालना, तो अब हम इसको कैसे करेंगे sum अप? अगेन आपने नेट सैलरी के cell के ऊपर क्लिक करना है आपने इक्वल साइन पुट करना है एंड अगेन आपने यहाँ पे लिखना है सम, पैरेंथेसिस आपने ऐड करनी है। इन पैरेंथेसिस के इन बिटवीन आपने बेसिक सैलरी और मेडिकल अलाउंस को सिलेक्ट कर लेना है। अब हमने इन टू सेल्स को भी ऐड करना है एंड देन हमने conveyance allowance and house rent को भी ऐड करना है। तो वो हम कैसे करेंगे, आपने यहाँ पे कोमा प्लेस करना है एंड देन आपने conveyance allowance and house rent को भी सिलेक्ट कर लेना है। देन आपने हिट करना है इंटर। यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है, क्योंकि बेसिक सैलरी से लेके मेडिकल अलाउंस तक, क्योंकि हमारे पास टू सेल्स ही आ रहे हैं, वो इनको भी सम करेगा as well as conveyance allowance and house rent को भी वो सम अप करेगा। यहाँ पे हमने इसको टू रेंजेस दे दी हैं। देन आपने हिट करना है इंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगेन हमारा जो नेट सैलरी है वो फाइंड आउट हो चुकी है। अगेन आपने इस सेल के कॉर्नर पे जाना है और इसको आपने ड्रैग कर देना है डाउनवर्ड, तो ऑल एम्प्लॉयज़ की नेट सैलरी यहाँ पे आ जाएगी। अब हम मूव करते हैं थर्ड एग्जांपल की तरफ। तो थर्ड एग्जांपल में आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट नेम गिवन है, मिड टर्म एग्जाम्स के जो मार्क्स हैं वो गिवन है, क्विज मार्क्स गिवन है, फाइनल मार्क्स गिवन है और यहाँ पे हमने टोटल मार्क्स कैलकुलेट करने हैं। बट कंडीशन हमारे पास ये है कि हमने सिर्फ मिड टर्म और फाइनल टर्म के मार्क्स को ही ऐड करना है, हमने क्विज के मार्क्स को ऐड नहीं करना। तो अब हम इसको कैसे करेंगे, अगेन आपने फर्स्ट स्टूडेंट के टोटल मार्क्स के ऊपर क्लिक करना है एंड देन यहाँ पे आपने प्लेस करना है इक्वल और यहाँ पे आपने टाइप करना है सम एंड अगेन आपने पैरेंथेसिस ऐड करनी है और इन पैरेंथेसिस के इन बिटवीन आपने फर्स्ट स्टूडेंट के ही मिड टर्म मार्क्स को आप सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी थ्री आ चुका है क्योंकि फर्स्ट स्टूडेंट के जो मिड टर्म के मार्क्स हैं उनका सेल एड्रेस है सी थ्री क्योंकि वो कॉलम सी है और रो थ्री है। देन आपने कोमा प्लेस करना है। अब आपको किस कॉलम को ऐड करना है, हमने क्विज को ऐड नहीं करना, हमने फाइनल को ऐड करना है। तो आपने फाइनल के ऊपर क्लिक करना है। फाइनल भी यहाँ पे आप देख सकते हैं ई थ्री आ चुका है कि वो सम करेगा सेल सी थ्री को और सेल ई थ्री को जो कि फाइनल के मार्क्स हैं। देन आपने हिट करना है इंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्क्स आ चुके हैं। अगेन आपने इस सेल के ऊपर जाना है और जब प्लस का साइन आ जाए तो आपने इसको ड्रैग करना है डाउनवर्ड, तो ऑटोमेटिकली ऑल स्टूडेंट्स के टोटल मार्क्स भी यहाँ पे कैलकुलेट होके आ चुके हैं। sum function के थ्रू आप इंडिविजुअल values को भी ऐड करवा सकते हैं, तो हम देख लेते हैं वो कैसे हो सकता है। अगेन आपने जिस सेल में आपको आउटपुट चाहिए आपने उस सेल के ऊपर क्लिक कर लेना है एंड देन आपने इक्वल साइन पुट करना है और आपने अगेन function लिखना है सम और पैरेंथेसिस आपने ऐड करनी है और इन पैरेंथेसिस के इन बिटवीन आपने वो values ऐड करनी है जिनको आप ऐड करवाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे values लिख लेती हूँ। यहाँ पे मैंने फोर values लिखी लिख ली हैं जिनको मैंने ऐड करना है, ten, four, six and seven. आपने जितने भी values को ऐड करवाना है आप यहाँ पे वो लिख सकते हैं, बट आपने उनको सेपरेट करना है कोमा से। आप बिलो पे इसका सिंटेक्स भी देख सकते हैं कि नंबर वन कोमा नंबर टू, जो भी आप नंबर्स ऐड कर रहे हैं उनके बाद आपने कोमा ऐड करना है एंड देन आपने हिट करना है इंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सम आ चुका है ट्वेंटी सेवन। अगेन इस सेल के ऊपर मैं क्लिक कर रही हूँ और यहाँ पे formula बार में आपको नज़र आ रहा होगा इसका जो formula मैंने ऐड किया था वो क्या था, इक्वल टू सम, और इसमें फोर values मैंने दी थी, फोर पैरामीटर्स ऐड किए थे।
यहाँ पे मैंने फर्स्ट नंबर था टेन, सेकंड था फोर, सिक्स एंड सेवन। जबकि थर्ड एग्जांपल में अगर आप देखें तो यहाँ पे मैंने sum function को इम्प्लीमेंट किया था थ्रू cell रेफरेंस, जबकि फर्स्ट टू एग्जांपल्स में मैंने रेंजेस के थ्रू वर्क किया था। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इक्वल टू sum आ रहा है और C four colon F four, जहाँ पे भी आपको कॉलन नज़र आए इट्स मीन कि वो range है। सी फोर से लेके एफ फोर तक जितने भी सेल्स हैं उनका यहाँ पे वो sum कर रहा था। तो सेकेंड एग्जांपल में जो formula यूज़ किया था मैंने, उसमें मैंने range अप्लाई की हुई थी, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं टू रेंजेस है, B fourteen colon C fourteen comma and then second range मैंने दी है ई फोर्टीन से लेके एफ फोर्टीन तक। तो यहाँ पे आपने सीख लिया किस तरह से आप sum function को यूज़ कर सकते हैं थ्रू रेंजेस, और किस तरह से आप cell रेफरेंस को यूज़ कर सकते हैं, और किस तरह से आप इंडिविजुअल values को add कर सकते हैं यूजिंग sum function.